Hello engineers, I am Vaibhav, you are watching electrical Zindagi. दोस्तों प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने सिंक्रोनोस्कोप के बारे में बात किया था। आई होप कि आपने वो वीडियो देख लिया है और आपको मैंने जो भी वहाँ पे कंसेप्ट क्लियर कराए थे आपको सभी कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग Clamp meter के बारे में बात करने वाले हैं। इसी मीटर को हम लोग tong tester के नाम से भी जानते हैं। कई सारी बुक्स में Clamp meter लिखा होता है, कई सारी बुक में tong tester लिखा होता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों चीज़ें ही एक हैं, दोनों ही मीटर एक हैं। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम लोग Clamp meter के बारे में बात करेंगे, साथ ही में इसके टाइप्स के बारे में बात करेंगे कि करंट transformer Clamp meter क्या होता है, Hall effect type clamp meter क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। इसके बाद हम लोग इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे, डिटेल्ड कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे कि क्या क्या पार्ट्स होते हैं, और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इसका कैसे वर्किंग जो होता है, वर्किंग मैकेनिज्म जो होता है इस मीटर का, वो क्या होता है, किस तरीके से वर्क कर रहा होता है, इसके बारे में भी बात करेंगे और इसके यूजेस के बारे में भी बात करने वाले हैं और साथ ही साथ में इसके वेरियस टाइप्स के बारे में बात करेंगे। अगर मैं बिल्कुल बेसिक आपको बताऊं तो कुछ इस तरीके का मेरा Clamp meter दिखता है। इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, कैसे यूज़ होता है, उसके बारे में भी हम लोग आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। जा-, जाहिर सी बात है दोस्तों कि अगर एक ही वीडियो में इतने सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके इलेक्ट्रिकल के सेमेस्टर एग्जाम में, साथ ही में आपके इंटरव्यू में भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक ही देखेगा, दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया शेयर कर लीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ऐसी और भी वीडियोस पाने के लिए। तो देखिए दोस्तों, जो मैं आपको बता रहा हूँ उसका आप फ्री PDF भी Download कर सकते हैं। कैसे फ्री PDF आप Download करेंगे वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। तो चलिएगा दोस्तों, अभी हम लोग आप आज के नए जो हमारा कंसेप्ट है उसके बारे में बात कर लेते हैं और साथ ही साथ में कुछ नया सीख लेते हैं। सबसे पहला हमारा टॉपिक है कि व्हाट इज़ Clamp meter. देखिए अगर मैं आपको बताऊं तो थ्योरेटिकली मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है तो आपको मैं ये भी एक्सप्लेन कर लूँगा, बाकी मैं अभी आपको कंसेप्ट बिल्ड कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, जो Clamp meter होता है वो हमारा कुछ इस तरीके से दिख रहा होता है। अब ये जो Clamp meter है, चलिए ऐसा दिखता है, लेकिन इसका यूज़ क्या होता है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। जब आप इंजीनियर बन जाएंगे या अगर अभी आप इंजीनियर हैं तो ऐसे कंडीशन में अगर आप अपनी साइट पे जाते हैं, ठीक है, तो अगर वहाँ पे कोई ये हमारे तार जा रहा है, इस तार का आपको चेक करना है कि इस तार में कितने एम्पियर करंट हमारी फ्लो हो रही है, आपको ये चेक करना है। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना पड़ेगा कि इस तार को बीच से ब्रेक करना होगा और ब्रेक करने के बाद फिर एमीटर या फिर आप, उम, मल्टीमीटर के माध्यम से इसके, उम, करंट को मेज़र कर पा रहे होंगे। लेकिन अगर मैं कहूँ कि आपको बिना इस तार को ब्रेक किए हुए इस तार को ब्रेक नहीं करना है, आपको बिना इस तार को ब्रेक किए हुए इसके करंट को मेज़र करके बताइए तो आप कहेंगे कि ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं। या मैं आपसे कहूँ कि ये तार जो है वो एच वी लाइन है, मतलब कि हाई वोल्टेज लाइन है हमारी। अब ऐसे में अगर मैं आपसे कहूँ कि इस तार का वोल्टेज मेज़र करके दिखाओ, मान लीजिए ये 11 के वी वोल्टेज में रन कर रही है, ऐसे में मैं अगर आपसे कहूँ कि इस लाइन का आप वोल्टेज मेज़र करके बताइए तो आपको क्या ज़रूरत पड़ेगी कि एक पोटेंशियल ट्रांसफार्मर आप लगाएंगे, फिर उसके बाद आप अपना वोल्ट मीटर या तो फिर आप मल्टीमीटर के थ्रू आप बता पा रहे होंगे। लेकिन अगर मैं कहूँ कि बिना पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हुए आप इस लाइन का वोल्टेज बताइए तो आप शायद नहीं बता पाएंगे। अच्छा, इन सभी इलेक्ट्रीशियंस की दिक्कतों को देखते हुए एक ऐसे मीटर का निर्माण किया गया जो कि बिना हमारा पोटेंशियल ट्रांसफार्मर को लगाए हुए, करंट ट्रांसफार्मर को लगाए हुए, बिना ही हमारे सर्किट को कट किए हुए, बिना करंट को ऐसे कट किए हुए हमारे सर्किट में फ़्लो होने वाली करंट, हमारे सर्किट का वोल्टेज बता दे। ऐसा करने के लिए एक मीटर बनाया गया जिसे हम लोग Clamp meter कहते हैं, जो कि इस तरीके का हमारा Clamp meter दिख रहा होता है, ठीक है ना। अच्छा, ये तो अभी तक मैंने आपको थ्योरेटिकली बता दिया, बाकी आपको ये बताऊं, यहाँ पे ये मैंने लिखा हुआ है तो आप यहाँ से डेफिनेशन को देख सकते हैं। देखिए, जो Clamp meter होता है ये क्या होता है, Clamp meter को tong tester के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग किसी धारावाही चालक की इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी को नापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इस उपकरण का प्रयोग चालक को काटे या चालक को से प्रवाहित होने वाली धारा का मान स्टेप डाउन किए बिना इस उपकरण का उपयोग किया जाता है। मतलब कि बिना ही हमारे स्टेप डाउन किए हुए जो वोल्टेज होता है उसको स्टेप डाउन किए बिना और जो हमारा कंडक्टर होगा उसको बिना काटे हमारा ये मीटर हमारे सर्किट का करंट और वोल्टेज वगैरह मेज़र करने में सक्षम है, ठीक है ना। तो ये तो अभी इसकी खासियत बात हो गई। अब बात कर लेते हैं कि इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं और क्या-क्या ये मेज़र कर सकता है। सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं तो ये हमारा इस मीटर का जॉ पार्ट होता है। जॉ पार्ट मतलब कि इसका जबड़ा होता है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक लाइन सी खींची है, ये जो जॉ पार्ट होता है वो यहाँ से हमारा ओपन हो सकता है। मतलब कि आप ये समझिए कि ये जो जॉ पार्ट होगा यहाँ ये वाली लाइन से एक जॉ पार्ट इधर हो जाएगा, जॉ पार्ट इधर हो जाएगा, तो मतलब खुल सकता है। अब ये जो खुलेगा इसका मैकेनिज्म इस बटन के साथ में लगा होता है, इसको हम लोग पुश बटन कहते हैं। ये मैकेनिकली पुश बटन होता है। जैसे हम इस पुश बटन को अंदर की ओर, अ, पुश करते हैं तो ये हमारा जॉ पार्ट इस जगह से हमारा ओपन हो जाता है। ये हमारा सिलेक्टर स्विच है। जैसे कि आपने मल्टीमीटर में देखा था कि एक हमारा सिलेक्टर स्विच था जिसके थ्रू हम लोग सिलेक्ट कर रहे होते थे कि हमको डीसी वोल्टेज मेजर करना है या एसी वोल्टेज मेजर करना है या हमें करंट मेजर करनी है या रेजिस्टेंस मेजर करना है या जो भी अलग-अलग क्वांटिटीज़ होती थी उन्हें हम लोग सेलेक्ट करते थे, फिर हम उस मल्टीमीटर के माध्यम से मेजर कर रहे होते थे। तो ये वही सिलेक्टर स्विच है और इसमें भी मल्टीमीटर के तरीके कई सारी चीज़ों को हम लोग मेज़र कर सकते हैं एक ही मीटर के थ्रू, ठीक है।
ये क्या है, हमारा एलसीडी डिस्प्ले है और ये हमारे क्या हैं, सिलेक्टर पिन्स हैं, ठीक है ना। सिलेक्टर पिन्स का मतलब क्या है कि एक रेड पिन होगी और एक हमारी ब्लैक पिन होगी, जो कि डीसी के लिए मेज़र करना है तो आप यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, अगर एसी के लिए क्वांटिटी मेज़र करना है तो यहाँ पे एक हमारी कॉमन पिन होने वाली है, ठीक है ना। तो ये सभी पिन्स होती हैं। बाकी जो जो पिक्चर में डायग्राम में दिख रहा है मैंने वो सभी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी है। अब यहाँ पे देखिएगा, अगर मुझे कोई एक कंडक्टर है, अब मुझे उस कंडक्टर के अंदर फ्लो होने वाली करंट को मुझे मेज़र करना है, तो मैं क्या करूँगा कि उस कंडक्टर को इसके मिड पॉइंट से यहाँ से अंदर से होता हुआ ले जाऊंगा और यहाँ पे से ये मेरा मेज़र करके बता देगा इस तरीके से। अब ये वर्क कैसे करता है इसके बारे में भी बात करेंगे आगे की वीडियो में, ठीक है ना। तो चलिए आगे अभी बात कर लेते हैं पार्ट्स ऑफ clamp meter के बारे में। यहाँ पे पार्ट्स ऑफ clamp meter में मैंने मेंशन किया हुआ है कि पहले तो ट्रांसफार्मर क्लैंप जॉ होता है, दूसरा मैंने मेंशन किया हुआ है कि क्लैंप ऑपरेटिंग ट्रिगर होता है, तीसरा होता है हमारा पावर स्विच जो कि हम इसको पावर सप्लाई देते हैं। फिर हमारा होता है लाइट बटन जो कि हमारा वो पुश करने के लिए होता है। एक हमारा होल्ड बटन होता है इसी में, जैसे कि हमने रीडिंग लिया, आप ये समझिए हमारा एक वायर था, वो वायर हमारा clamp meter के थ्रू हमने उसको जॉ के माध्यम से उस वायर को पास करा हुआ है। जो भी हमारी रीडिंग आई उस रीडिंग को हम लोग होल्ड करना चाहते हैं, मतलब कि मीटर में वही रीडिंग हमारी रुकी रहे थोड़ी देर के लिए, हम अपने सीनियर को दिखाना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम लोग होल्ड बटन का यूज़ करते हैं, तो वो रीडिंग वहीं पर रुक जाती है। एक हमारा यहाँ पे टर्मिनल्स होते हैं, जो तीन तरीके के टर्मिनल्स मैंने आपको बताया थे वो होते हैं। फिर हमारा एक एलसीडी मॉनिटर होता है जो कि हमारा रीडिंग को दिखाता है, और एक हमारा सिलेक्टर स्विच होता है। तो ये सभी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बता दी हैं, आप यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। साथ ही में PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। PDF कैसे डाउनलोड करें वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ clamp meter के बारे में, ठीक है, या फिर मैं बोलूँ तो टाइप्स ऑफ Tong Tester के बारे में। यहाँ पे दो तरीके के Tong Tester आपको देखने को मिल जाएंगे। पहला हमारा current transformer type clamp meter या Tong Tester, दूसरा हम लोग कह सकते हैं कि Hall effect type clamp meter या Tong Tester. सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि current transformer type clamp meter या Tong Tester के बारे में। देखिए दोस्तों, इसके बारे में यहाँ पे देखिएगा, अभी तक मैंने जो आपको बताया कि एक हमारा clamp meter होगा जिसमें एक हमारी जॉ होगी, उस जॉ के माध्यम से हम लोग कि, किसी भी कंडक्टर में से करंट को मेज़र कर सकते हैं बिना उस कंडक्टर को कट किए बिना। तो उसकी जॉ में ऐसा क्या मैकेनिज़्म लगा है जिसकी वजह से वो बिना कंडक्टर को कट किए बिना हमारा करंट को मेज़र करके बता दे रहा है। तो वही मैकेनिज़्म हमारा यहाँ पे current transformer type clamp meter में आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए अभी इसके अंदर का मैकेनिज़्म समझ लेते हैं। देखिए अगर मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बताऊँ तो जो हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर होता है, मतलब कि अगर कोई ये हमारा कंडक्टर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर ये जो हमारा कोई कंडक्टर है इसके अंदर से अगर कोई भी करंट फ्लो हो रही तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि हमारा इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रूल के अनुसार इसके चारों तरफ हमारा मैग्नेटिक फील्ड बनेगा एम, ठीक है। अब ये जो मैग्नेटिक फील्ड होता है इसका यूज़ हम लोग कर लेते हैं अपने इस टेस्टर में। हम क्या करते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या फिर मैं कहूँ म्यूचुअल इंडक्शन का हम लोग यहाँ पे प्रिंसिपल का यूज़ करते हैं। जो हमारा clamp meter का जॉ होता है उसमें हम लोग एक कॉइल लपेट देते हैं, जैसे कि आपने देखा था ये जॉ था, मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे ये जो जॉ था, इस जॉ के अंदर क्या होता है कि हमारा कॉइल लपटी होती है कॉपर की, ठीक है। इस तरीके से हमारा कॉइल जो होगी इस जॉ में लपटी हुई होती है, ठीक है। तो जैसे ये कॉइल जो होती है ये हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर के अक्रॉस में रखी जाती है, मतलब इसके जो सर्कुलर पाथ में रखी जाती है, ये समझिएगा यहाँ से करंट जो है वो फ्लो हो रही है इस कंडक्टर से, और हमने अपने clamp meter का जॉ ला करके यहाँ पे रख दिया है। तो जॉ में क्या था कि हमारा कॉपर की कॉइल लपटी हुई थी। अब ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि इस जो करंट करंट कैरिंग कंडक्टर था, इस कंडक्टर से के अक्रॉस जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा था वो मैग्नेटिक फील्ड हमारा हमारे clamp meter के जॉ के कॉइल से अटैच कट करेगा। अब ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि ये जो कट कर रहा है म्यूचुअल इंडक्शन का प्रिंसिपल होगा, तो उस कॉइल के अक्रॉस क्या हो जाएगा, ईएमएफ हमारा जनरेट हो जाएगा। जो कॉइल है वो हमारी मीटर के साथ में कनेक्ट है, मतलब शॉर्ट सर्किटेड है। तो ऐसी कंडीशन में जो भी हमारा मीटर सेलेक्ट होगा, वोल्ट मीटर या एमीटर या फिर रेजिस्टेंस वगैरह जो भी हमारा सेलेक्ट होगा वो हमारा तुरंत मेजर करके बता देने वाला है, ठीक है ना। तो यही हमारा प्रिंसिपल होता है current transformer type clamp meter का। यहाँ पे बाकी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। रिटर्न लिखा हुआ है current transformer type clamp meter या Tong Tester. इस प्रकार के clamp meter के जबड़े में कॉपर की कॉइल लपटी होती है। यह clamp meter electrical electron magnetic principle के सिद्धांत पर कार्य करता है। वही चीज़ है कि म्यूचुअल इंडक्शन या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पर ये हमारा मीटर काम करता है, इस टाइप का मीटर। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंसिपल के अनुसार जब किसी धारावाही कंडक्टर के माध्यम से धारा प्रवाहित होती है तो उस कंडक्टर के चारों तरफ मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है। आगे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि यदि clamp meter के जबड़े को इस कंडक्टर के सम्मुख बंद कर दिया जाए तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नियमानुसार धारावाही चालक से उत्पन्न फ्लक्स clamp meter के जबड़े में लगी हुई कॉपर की कॉइल को कट करता है। यह कॉइल जो होती है आगे जाकर के अमीटर या अन्य विभिन्न प्रकार के उपकरणों के साथ जुड़ी होती है, जिससे सिलेक्टर स्विच के माध्यम से सेलेक्ट कर लिया जाता है। अब जब हमारा कॉइल है, कॉइल clamp meter की आगे जाके किसी मीटर के साथ में अगर जुड़ी है, मान लीजिए एमीटर के साथ में जुड़ी है, तो ये हमारी एक तरीके से शॉर्ट सर्किटेड ही हो जाएगी। तो हमारा जो एमीटर होगा वो हमारी रीडिंग को दे देगा। इस प्रकार clamp meter का उपयोग जो होता है मात्र एसी के करंट को नापने में ही किया जा सकता है। देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का जो फैराडे का रूल था, उन्होंने क्या बताया था कि जो हमारा ईएमएफ होगा वो कब जनरेट होगा किसी भी कॉइल में, जब हमारा जो फ्लक्स होगा D phi by D T, मतलब कि चेंजिंग इन नेचर होगा, ठीक है, समय के साथ में बदल रहा होगा। तो अगर हमारे जो कंडक्टर है, करंट कंडक्टर से हमारा एसी सप्लाई पास हो रही है तो ही ये हमारा मीटर जो है वो वर्क करने वाला है। अगर कंडक्टर से हमारी डीसी सप्लाई पास हो रही होगी तो ऐसे में जो हमारा फ्लक्स होगा वो कट तो करेगा, लेकिन समय के साथ में वो चेंजिंग नेचर का नहीं होगा। तो ऐसे कंडीशन में डीसी में ये मीटर काम नहीं कर रहा होता है, ठीक है। तो ये एक तरीके से इसका डिसएडवांटेज होता है, इसे भी याद रखिएगा। बाकी ये जो मीटर होता है हमारा, ये हमारा meter current transformer type clamp meter जो होता है, ये हमारा एसी में ही वर्क करता है, मतलब अल्टरनेटिंग जो कंडक्टर होगा उसके रिस्पेक्ट पे ही ये वर्क करेगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि Hall effect type clamp meter या Tong Tester के बारे में। इस प्रकार के उपकरण का उपयोग एसी या डीसी दोनों ही प्रकार के करंट को मापने के लिए किया जा सकता है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि जो हमारा आपका Clamp meter था उसके जो जॉ थे, जॉ पेस में हमारी कॉइल लपटी हुई थी। यहाँ पे इस कॉइल का यूज़ ना करके इसके जगह हम लोग एक सेंसर का यूज़ करते हैं। अब ये सेंसर जो होता है, ये इस सेंसर का नाम क्या होता है, ये Hall effect टाइप सेंसर होता है, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, मेंशन भी किया हुआ है, आप देख सकते हैं कि इस Clamp meter की बनावट जो होती है current transformer type clamp meter की भांति ही होती है, बिल्कुल इसी के तरीके ही दिखता है। लेकिन इस प्रकार के उपकरण में Clamp meter के जबड़े में कॉपर की कॉइल का उपयोग ना करके कॉपर की कॉइल की जगह Hall effect टाइप सेंसर का उपयोग किया जाता है। अब ये इसका जो डायग्राम होता है वो कुछ हमारा इस तरीके से डायग्राम इसका दिखता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे हमारा सेंसर का यूज़ किया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये इसकी मैग्नेटिक फील्ड है और यहाँ पे हमने सेंसर का यूज़ किया हुआ है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड जब सेंसर से हमारी क्रॉस कट करती है तो हमारा ये सेंसर सेंस कर लेता है और रीडिंग को दिखाने लगता है, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे और भी मैंने चीज़ों को मेंशन किया हुआ है कि यह सेंसर एक प्रकार का ट्रांसड्यूसर होता है, मतलब कि जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होगी उसको Electrical सिग्नल में ये कन्वर्ट करने का काम कर रहा होता है। Hall effect टाइप सेंसर इन माध्यमों से प्राप्त Electrical क्वांटिटी को डिजिटल क्वांटिटी में नापने के लिए भेज देता है और एलसीडी जो डिस्प्ले होती है उसमें हम लोग रीडिंग को देख लेते हैं, ठीक है ना। तो आई होप कि आपको ये दोनों ही टाइप जो Clamp meter थे वो अब तक समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि Clamp meter को किस तरीके से हमें यूज़ करना है, इसके बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए Clamp meter का अगर उपयोग करना है तो इन बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहली बात क्या है कि जब Clamp meter का हम लोग यूज़ कर रहे होंगे तो एक टाइम में हम लोग एक ही कंडक्टर के अक्रॉस इसके जॉ को सिलेक्ट करेंगे, मतलब कि यहाँ पे देखिएगा, मैंने डायग्राम के थ्रू भी आपको समझाने की कोशिश करी है। यहाँ पे अगर मान लीजिए हमारे ये कंडक्टर्स जा रहे हैं, तो हम लोगों को अगर इन कंडक्टर का वोल्टेज या फिर करंट नापना है तो हम दोनों ही कंडक्टर को एक साथ सेलेक्ट नहीं करेंगे। ऐसे में क्या करेंगे कि ये वन बाय वन कंडक्टर को हम लोग सेलेक्ट करने वाले हैं। तो ये वाला मैनर सही है और ये वाला मैनर हमारा रॉन्ग है, ठीक है। अगर Clamp meter जो होगा वो हमारा वन बाय वन ही कंडक्टर के अक्रॉस में उसके जॉ को हम लोग, अ, सेलेक्ट करते हैं। अच्छा, ये जो मी-, हमारा Clamp meter होता है, इसके अगर इतने सारे एडवांटेजेस हैं कि बिना कंडक्टर को कट किए हुए ये हमारा, अ, रीडिंग को ले सकता है, साथ ही में वोल्टेज कितना भी हाई हो हमारा उस वोल्टेज को भी मेज़र कर सकता है। तो इसके डिसएडवांटेज क्या है? तो इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि जो Clamp meter टाइप मीटर होते हैं इनकी जो रीडिंग होती है वो हमारी बिल्कुल एक्यूरेट नहीं होती, इनकी रीडिंग कुछ ना कुछ इनमें रीडिंग में दिक्कत हो जाती है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। बाकी जो भी मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि इन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा, वो मैंने आपको सभी चीज़ें बता दी हैं। अगर फिर भी आपके माइंड में कोई भी डाउट होता है या फिर वीडियो के रिगार्डिंग सजेशन होती तो आप मुझे मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके बता सकते हैं। आपका बहुत बहुत आभार रहेगा। साथ ही में दोस्तों, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों के साथ में अपने ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। मेरे Whatsapp Group और Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया तो आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक में भी आप मुझसे आकर के बात कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो मैंने आपको ये PDF पढ़ाई है, इस PDF को आप कहाँ से Download करेंगे। तो इसके लिए आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है PDF का, आप यहाँ पे आकर के PDF को Download कर सकते हैं वहाँ से। साथ ही में आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन है कि Electrical Zindagi नाम से मेरी एक वेबसाइट है जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप गूगल पे सर्च करके भी इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं Hindi से मैं कई सारी पोस्ट डालता रहता हूँ इलेक्ट्रिकल के कंसेप्ट्स पर, जिनको आप पढ़कर अपने इलेक्ट्रिकल के नॉलेज को इम्प्रूव कर सकते हैं। न, और भी मैंने इससे रिलेटेड कई सारी पोस्ट लिखी हुई हैं, ये सभी पोस्ट Hindi लैंग्वेज में है तो आप इन पोस्टों को भी पढ़ सकते हैं। बाकी EIM की मैंने प्लेलिस्ट बना दी है तो आप उसे भी देख सकते हैं वन बाय वन, कोई भी आपको इशू नहीं होगा। तो चलिएगा दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।